हेलो नमस्ते आदाबर्ज है और आप देख रहे हैं बिनी टॉकी जोटा बाइट्स और आज हम बात करने वाले हैं अमिताब बच्चन, रश्मिका मंदाना, नीना गुपता, पवेल गुलाटी और सुनील ग्रोवर स्टारर गुडबाई के ट्रेलर के बारे में तो कली ये ट्रेलर आया है और इस ट्रेलर से लगता है कि इस फैमिली कॉमेडी ड्रामा फिल्म बेस्ट ऑन फैमिली डायनमिक्स, डिफरेंट बिलीव सिस्टम्स, अलग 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 फैमिली मेंबर्स के और उनके बीच का टसल, स्पेशली, हाओ एंड वेन दे गो थूरू अ और नीना गुपता इनकी पीसमेकर होती है, ये मुवी काफी रिलेटबल लग रही है अपने ट्रेलर से, इसमें दिखाया है सारे बच्चे अपने अपने लाइफ के पाथ पे निकल चुके हैं और जादा फैमिली से कनेक्टिग नहीं है, अनफोर्चुनेटली सब को एकट इस फैमिली का एक मेजर लॉस लेके आता है, नीना गुपता के कारेक्टर का डिमाइस हो जाता है और उसके बाद सबके अपने अपने बिलीव सिस्टम्स आपस में टक्राने लगते हैं, आशीश विध्यार्दी जी का रोल इसमें काफी इंट्रेस्टिंग लग रहा है, ब concept which has been already explored by movies like Paglet and Ram Prasad की तेरवी in the past, those movies were more like a satirical take and this one looks more like a comic and fun tale, produced by Balaji Telefilms, इस मुवी के डिरेक्टर है विकास भेल, जिनोंने हमें क्वीन जैसी अच्छी मुवीज दी है, सुनिल ग्रोवर का कारेक्टर एस बाबाजी भी काफी अच्छी अच्छी कामेडी करता होत दिख र for me was Amit Trivedi का मुजिक, especially the Jayakal Mahakal song. This movie is scheduled to release on the 7th of October, I am eagerly waiting for it, what about you? Mention in the comments and let me know how you feel about Goodbye Ka Trailer, if you like this video, do like it, share it with your friends, subscribe to Mini Talkies, do not forget to subscribe and until the next dose of entertainment, see ya! झाल